दोस्तों नमस्कार, मैं राजकुमार मौर्य, प्रखर इंडिया यूट्यूब मंच पे आपका स्वागत है। 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर के सभी पार्टियां एक्टिव हो चुकी हैं। सभी पार्टियों ने अपने अपने लोकसभा प्रत्याशियों की सूची को लगभग जारी कर दिया है। वहीं पर सबसे ज्यादा अगर कहीं पर चर्चा हो रही है, किसी नेता की चर्चा हो रही है, तो बहन कुमारी मायावती की चर्चा हो रही है। पहले तो ऐसा लग रहा था, पहली जो लिस्ट आई बहुजन समाज पार्टी की, कि बहुजन समाज पार्टी ज्यादा से ज्यादा मुसलमानों को लोकसभा का टिकट देगी। अब जब और लिस्ट आनी शुरू हुई तो कहीं ना कहीं बहन कुमारी मायावती ने भारतीय जनता पार्टी की नींद उड़ा दी है। वास्तव में जो उन्होंने टिकटों के बंटवारे किए हैं, जितने भी टिकट अभी तक बांटे हैं, उसमें लगभग 15 लोकसभा सीटों के नाम और प्रत्याशियों के नाम, वहां का समीकरण हम आपको बताने जा रहे हैं, जहां पर इंडिया गठबंधन को फायदा दिलाती हुई दिख रही हैं बहन कुमारी मायावती। और लोग चर्चा कर रहे हैं कहीं ना कहीं कोई अंडरस्टैंडिंग तो नहीं हो गई है अखिलेश यादव, मायावती या इंडिया गठबंधन के नेताओं से। लोग बात कर रहे हैं आपस में। और बीजेपी के प्रत्याशियों की नींद तो उड़ी हुई है। बहुत सारे लोग ये बोलेंगे जो ब्राह्मणों को टिकट दे रही हैं, ठाकुरों को टिकट दे रही हैं या अन्य बिरादरियों को टिकट दे रही हैं, ये सब वोटर तो बीजेपी का है। वास्तव में बीजेपी का है, लेकिन कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के जो वोटर हैं बेस, वो बीजेपी ने जो लोकसभा के प्रत्याशी उतारे हैं, भाई जो ज़्यादातर लोगों के तो टिकट कटे नहीं हैं, जो प्रत्याशी उतारे हैं उनसे लोग बहुत ज़्यादा नाराज हैं, बहुत ज़्यादा नाराज हैं। क्योंकि पाँच साल दिखे नहीं, दस साल दिखे नहीं, चुनाव आ गया मोदी के नाम पे वोट ले, लेने के लिए। राजू राजपूत समाज का आपने देखा कितना बड़ा बड़ा विरोध चल ही रहा है। ब्राह्मण समाज में भी है कि हमारी बिरादरी को तो टिकट ही नहीं मिलता है, तमाम चीज़ें हैं। तो एक एक समीकरण मैं बता रहा हूं आपको, एक एक सीट। पहली सीट है अकबरपुर, आप समझिएगा अकबरपुर की लोकसभा सीट है। अकबरपुर की लोकसभा सीट है, भारतीय जनता पार्टी ने देवेंद्र सिंह भोले को टिकट दिया है, ठाकुर को टिकट दिया है। और वहीं पर ब्राह्मण टिकट दिया है राजेश द्विवेदी को बसपा ने। समझ सकते हैं, राजेश द्विवेदी ब्राह्मण को दिया है। भाई अगर राजेश द्विवेदी लड़ेंगे तो कुछ तो ब्राह्मण वोट देंगे ही पूरी लोकसभा में, चाहे जितना ब्राह्मण हो। यहां पर दलितों की आबादी जो दी गई है 24 परसेंट और ब्राह्मण की आबादी 10 परसेंट। कुछ तो देंगे लोग, बिरादरीवाद के नाम पे देंगे 10 परसेंट, दस परसेंट में दो परसेंट दे, एक परसेंट दे, बीजेपी का नुकसान होता हुआ यहां पर दिखाई दे रहा है। और समाजवादी पार्टी ने अब की बार तो बैकवर्ड प्रत्याशियों की झड़ी लगा दी है, बैकवर्ड पे पीडीए पे पूरा टिकट बांटा है। वहीं पर आप समझ सकते हैं यहां पर भारतीय जनता पार्टी को परेशानी हो रही है। पहली सीट है अकबरपुर। अगली सीट की मैं बात करता हूं, अगली सीट है मिर्जापुर।
मिर्जापुर पे अनुप्रिया पटेल चुनाव लड़ती हैं। अनुप्रिया पटेल की जीत लगभग तय भी मानी जा रही है कि अनुप्रिया पटेल बड़ी नेता हैं, चुनाव जीत लेंगी। और मिर्जापुर की सीट को लेकर के बहुजन समाज पार्टी ने मनीष त्रिपाठी को टिकट दे दिया है। समझ सकते हैं मनीष त्रिपाठी। और मनीष त्रिपाठी को जब टिकट दिया गया है, क्योंकि मनीष त्रिपाठी ब्राह्मण है, ब्राह्मणों की संख्या यहाँ पर आठ परसेंट बताई बताई जाती है और यहाँ पर दलित क्या परसेंट? बाईस परसेंट है। तो आप समझ सकते हैं यहाँ पर भी मामला गड़बड़ हो चुका है। किसका गड़बड़ हो चुका है? भारतीय जनता पार्टी एनडीए कैंडिडेट का। लोग देखिए, जीत हार अपने स्थान पे है, लेकिन कहीं ना कहीं प्रत्याशियों के मन में तो डर रहता ही है जिसके खिलाफ चुनाव लड़ते हैं लोग। अगली सीट की बात मैं करता हूं अलीगढ़। अलीगढ़ में भी बहुजन समाज पार्टी, अलीगढ़ में 20 परसेंट दलित हैं, ब्राह्मण लगभग 15 परसेंट है, यहां पर भी खेला हो गया है। अगली सीट है फैजाबाद। फैजाबाद में भी सच्चिदानंद पांडे उर्फ सचिन को टिकट दिया गया है। आप समझिए, फैजाबाद की सीट आसान सीट नहीं है बीजेपी के लिए, भले अयोध्या में मंदिर बना हुआ है। समाजवाद समाजवादी पार्टी ने यहां पर दलित को टिकट दिया है, सामान्य सीट पर दलित को टिकट दिया है, और बहुजन समाज पार्टी ने ब्राह्मण को, भारतीय जनता पार्टी ने ठाकुर को टिकट दिया है। तो आप यहां पर समझ सकते हैं क्या मामला हो सकता है। और जो समाजवादी पार्टी ने जो टिकट दिया है वो नौ बार के विधायक हैं, नौ बार के विधायक, मजबूत नेता हैं अवधेश प्रसाद। तो यहां पर कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को परेशानी होती हुई दिख रही है। और पिछली बार जो चुनाव हुआ था 2019 में, लगभग पैंसठ हजार वोटों से बीजेपी यहां जीती थी। और मैं बताता हूं, अगर वही यादव के स्थान पे मित्रसेन यादव, क्या नाम है, आनंद सेन यादव, मजबूत प्रत्याशी हैं, लेकिन कभी-कभी भारतीय जनता पार्टी अन्य बैकवर्डों को यादव से भड़का देती है। केवल और केवल इसी कारण से चुनाव हारे थे, यादव थे। अब मैं नहीं कह रहा हूं कि यादव को चुनाव नहीं लड़ना चाहिए समाजवादी पार्टी से, क्योंकि ये परसेप्शन बीजेपी बना देती है। पैंसठ हजार वोट लोकसभा के लिहाज से ज्यादा कुछ होता नहीं है। और यहां पर 2022 के विधानसभा चुनाव में भी पांच विधानसभा सीटों पर में तीन पर बीजेपी को यहां पर जीत, सॉरी तीन पर बीजेपी को, दो को समाज, जो दो पर समाजवादी पार्टी की जीत मिली हुई है। अगली सीट करता हूं बी <clears throat> Unnao पर। उन्नाव की सीट है, यहां साक्षी महाराज लड़ रहे हैं। पिछली बार भी लड़े थे 2014 में भी, 2019 में भी भयंकर वोटों से चुनाव जीते थे। यहां पर अशोक पांडे वरिष्ठ पत्रकार को टिकट दिया, दिया गया है। यहां पर दलितों का वोट जो है 24 परसेंट है और ब्राह्मणों का जो वोट है यहां पर 11 परसेंट है। कहीं ना कहीं इस सीट पर भी बीजेपी को मुश्किल हो रही है। अगली सीट है पीलीभीत, जो पहले चरण में चुनाव है। यहां पर भी प्रजापति बिरादरी को टिकट दिया गया है। नहीं, पीलीभीत में किसको दिया गया है? पीलीभीत में मुसलमान को टिकट दिया गया है, तो पीलीभीत सीट छोड़ दीजिए। अगली सबसे ज्यादा सीट चर्चित है कैराना।
मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्र है भैया, चालीस बयालीस परसेंट से ज़्यादा यहाँ पर मुसलमान हैं। इकरा हसन चुनाव लड़ रही हैं समाजवादी पार्टी की तरफ से और बहुत मजबूत कैंडिडेट, बहुत ज़्यादा मजबूत कैंडिडेट है। तो आप ये समझ सकते हैं कि यहां पर भी बीजेपी को हालत खराब होने वाली, क्योंकि बसपा ने मुस्लिम प्रत्याशी नहीं दिया है यहां पर। अगली सीट है मुजफ्फरनगर। मुजफ्फरनगर सीट पर आप देखिए हरेंद्र मलिक समाजवादी पार्टी की तरफ से सबसे मजबूत कैंडिडेट चुनाव लड़ रहे हैं और वहीं पर संजीव बालियान भारतीय जनता पार्टी की तरफ से चुनाव लड़ रहे हैं और इस सीट पर भी कहीं ना कहीं मायावती जी नुकसान पहुंचा रही हैं बीजेपी को। मैनपुरी सीट जहां से डिंपल यादव चुनाव लड़ती हैं, लड़ भी रही हैं, यहां पर शाक्य को टिकट दे दिया है। अब समझो, शाक्य और दलित का समीकरण यहां बनेगा। बीजेपी ने यहां पर जयवीर सिंह को टिकट दिया हुआ है। यह सीट तो आसानी के साथ, इसमें कोई दिक्कत नहीं, मैनपुरी सबसे मजबूत सीट है, सपा का इस सीट को जीत रही है। इटावा की सीट पर बघेल उतार दिया है, जो बघेल वोट माना जाता है भारतीय जनता पार्टी का इस समय। उसके अलावा इटावा के अलावा आप आ जाइए बस्ती, दयाशंकर मिश्रा को टिकट दे दिया गया है, पंडित जी को टिकट मिल गया है। तो उसका मतलब है जो भी कटेगा, दो वोट कटे, दो हजार कटे वोट, बीस हजार वोट कटे, वो बसपा का ही, वो भाजपा का ही वोट कटेगा। घोसी सीट पर सबसे बड़ा बवाल कर दिया है बहन जी ने। ओम प्रकाश राजभर की हालत यहां पर खराब हो चुकी है। ओम प्रकाश राजभर वैसे भी चुनाव हार रहे थे, बालकृष्ण चौहान को टिकट यहां पर दे करके पूरा मामला पलट दिया है बहन कुमारी मायावती ने। आजमगढ़ भीम राजभर को टिकट मिल गया है, चंदौली से मौर्य जी को टिकट मिल गया है, चंदौली से मौर्य जो टिकट, सत्येंद्र कुमार मौर्य को टिकट मिला हुआ है। अगली सीट है धौरारा, श्याम किशोर अवस्थी ब्राह्मण है, इनको भी टिकट दे दिया गया है बसपा ने। अब आप समझिएगा, अभी प्रतापगढ़ की लोकसभा सीट पर जो प्रत्याशी उतरेंगे ठाकुर या ब्राह्मण ही प्रत्याशी उतरेंगे, ये तय हो चुका है लगभग। तो आप समझ सकते हैं ऐसी करीब एटा में बहन जी ने जो टिकट दिया है वो सही टिकट दिया है, इन्होंने मोहम्मद इरफान को टिकट दिया है। यहाँ पर इंडिया गठबंधन को घाटा लग सकता है। राबर्टसनगंज में धनेश्वर गौतम को बसपा ने मौका दे दिया है। कहने का मतलब है बीजेपी को बुरा नुकसान यहां पर बसपा करती हुई नजर आ रही है, इंडिया गठबंधन की मदद कर रही है, ऐसा लोग चर्चा का विषय बन चुका है। आपकी क्या राय है? आप अपनी राय दर्ज करिए। इस वीडियो में इतना ही, तमाम सूचनाएं आपको लाते रहेंगे। नमस्कार।